गोरको न्यूज के सर्प्रायों जखे मठकू मंगलम टावर गोलगर गोरकपूर सीम योगी ने भाजपा के महानगर में निवास करने वाले कारेकरताओं के साथ वर्चुल क्या समवाद कहा 2017 के पहले उत्रप्रदेश में अपराधियों का था बोलवाला अपराधियों को सर्रक्षर देने का काम करती थी समाजवादी पार्टी की सरकार सपा ने पूरे प्रदेश में मात्र 18,000 बनाये था आवास जबकि योगी सरकार ने केवल गोरकपूर महानगर में बनवाएं हैं 32,000 गरीबों की आवास चार फरवरी से कलेक्टरेट परिसर में होने वाले नामांकन अस्थल का एडियम फाइनेंस वा एस्पी ट्रैफिक ने किया निरक्षन एडियम फाइनेंस ने कहा चार फरवरी से कलेक्टरेट के गेट नमबर एक से गेट नमबर दो तक के मार्क को किया जाएगा बेरिकेटिक प्रत्याशी वाधिकार्यों की ही होगी इंट्री 2022 विधानसभा चुनौव में ड्यूटीव पर लगे कार्मिकों का प्रसिक्षन शुक्रवार को भी रहा जारी मतदान कराने की रवानगी से लेकर मतदान की वापसी तक की दी गई जानकारी जनपद में सपा की द्वारा नौ विधानसभा में एक भी मुसलिम प्रत्यास्टी को टिकटना देने से सपा नेता एड्विकेट हिवजुल रह्मान अजवल ने सपा का जंडा जलवा कर किया विरोध प्रदर्शन सपा पर मुसलिम विरोधी होने का लगाया आरूप कहा केवल मुसल्मानों का वोट लेना चाहती है समाजवादी पार्टी रेलवे स्टेशन की हाइजएक करने की सूशना पर शुक्रवार को बढ़ाई गई स्टेशन की सुरक्षा आरपी अफ प्रभारी ने कहा उपद्रियों द्वारा बिहार और प्रियागराज की उपद्रों के बाद जनपद में रेल रोकने की मिली थी सूशना सहजन्वा की विधायक सीतल पांडे की जगह गोरकपूर के छेट्रे महमंत्रे प्रदीप शुकला को मिला टिकट सहजन्वा से भाश्वा के भावी प्रत्यासी ने कहा एक कार्यकर्टा का बढ़ा है सम्मान केंद्रोर प्रदेश ने तित्यों को दीबधाई पुलिस अधिक्षक यातयात की अधिक्षता में यातयात व्यवस्ता को सुधर्ण बनाने के लिए मीडिया के साथ आयोजित किया गया गोस्टी कहा मीडिया के तरस से आए हैं बहतरिन सुझाओ उनको उतारेंगे धरातल पर जिन्पत में लगाया जा चुका है कोविट के प्रथम डोज का 95% दित्य डोज का 6% बूस्टर डोज का 6% तथा 15 साल से लेका 17 साल तक के बच्चों को लगा 54% कोविट का टीका सियमो ने कहा कोविट प्रटोकॉल और सोसल डिस्टेंसिंग का करे पालन रहे सुरक्षेद गोर्यकूल में शुक्रवार को पाए गए 190 ने गोर्ना संक्रमित मरीज जिले में घट रही एक्टिव केस की संक्या अब एक्टिव केस की संक्या हुई 1550 सियमो डॉक्टर असितोस कुमार दूबे ने की पुस्टी और जनप्रद में अगले तीन दिनों तक रहेगी ज्यादा ठंड एडियम फाइनस राजेस कुमार सिंग ने दी जानकारी